Blood pressure हमारे देश में एक ऐसी बीमारी है जो कई लोगों में अनडिटेक्टेड रहती है क्योंकि इसके सिम्टम्स कुछ नहीं दिखाई देते। जब कोई व्यक्ति किसी वजह से अपने डॉक्टर के पास फॉलोअप्स के लिए जाते हैं या फर्स्ट टाइम किसी वजह से चेकअप के लिए जाते हैं और इस वक्त जब आपके डॉक्टर आपका blood pressure चेक करते हैं, उनमें इन्हें दिखाई देता है कि आपका blood pressure कहीं ना कहीं बढ़ा हुआ है या बढ़ने लगा है। तो ऐसे सिचुएशन में अगर आप पहली बार ही गए हैं और आपका बीपी थोड़ा हाई है, यानी लगभग 140-90 के करीब आ रहा है, तो कोई भी डॉक्टर आपको तुरंत दवाई नहीं देता है, पर वो आपको lifestyle मैनेजमेंट ज़रूर कहते हैं करने के लिए, जिससे आप एक blood pressure levels जो आपकी नॉर्मल लिमिट में आ सके उस पर आप काम कर सके। और ऐसे में अगर आपको दूसरी कोई बीमारी है, जैसे आपको डायबिटीज़ है, आपको हार्ट रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम है, आपको स्ट्रोक रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो शायद ऐसी स्थिति में अगर ये बढ़ा हुआ बीपी आपके डॉक्टर्स देखते हैं तो वो आपको दवाई लेने की सलाह दे सकते हैं। पर जब आप देख रहे हैं कि आपका blood pressure धीरे-धीरे बढ़ने लगा है और आप नहीं चाहते हैं कि इसकी दवाई आपको खानी पड़े और आपकी फैमिली हिस्ट्री भी स्ट्रांग है जहां आपके पेरेंट्स को या भाई बहन को blood pressure या डायबिटीज़ है, तो अगर आप इसकी संभावना टालना चाहते हैं कि आगे जाके भी ये आपको हो ना, तो ऐसे में आपको कुछ lifestyle मॉडिफिकेशंस करना बहुत ज़रूरी होता है जिससे blood pressure आपसे दूर रह सके। तो ऐसी क्या चीज़ें हैं जो आप घर पर खुद से कर सकते हैं जिससे आपका blood pressure कम रहे या नॉर्मल रहे? तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि आप नियमित रूप से एक्सरसाइज करें। डेली आपको अपने लिए 30 मिनट्स का वक्त निकालना है और ये 30 मिनट्स आपको डेडिकेटेडली अपनी एक्सरसाइज के लिए देने हैं, जिसमें आप ब्रिस्क वॉक से शुरुआत कर सकते हैं। अगर आपकी सांस वगैरह ना फूल रही हो तो आप इसमें साइकिलिंग कर सकते हैं, आप इसमें जॉगिंग कर सकते हैं, आप इसमें स्विमिंग भी कर सकते हैं। बट सबसे ज़रूरी है कि आप 30 मिनट्स डेडिकेटेडली एक्सरसाइज करें। इसी के साथ साथ आप थोड़ी ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस भी करें जिससे आपके ब्रीथ करने की क्षमता बढ़े और आपकी लंग्स की कैपेसिटी भी इम्प्रूव होने में आपको मदद मिले। ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस से आपका दिमाग भी शांत होता है, स्ट्रेस लेवल्स भी कम होते हैं और साथ ही blood pressure कमाने में भी आपको मदद मिलती है। ध्यान रहे कि अगर आप स्मोकिंग कर रहे हैं या आप अल्कोहल ले रहे हैं तो आप इसे तुरंत पूरी तरह बंद कर दें, क्योंकि आप जब अल्कोहल बंद करते हैं या स्मोकिंग बंद करते हैं तब भी आपको हेल्प मिलती है blood pressure levels को कम करने में। डैश डाइट अपनाएं, जिसे हम कहते हैं dietary approach to stop hypertension, यानी आपको आपके खाने में कुछ बदलाव लाने चाहिए।
जैसे कि आप आपकी डाइट में वेजिटेबल्स ले रेगुलर बेसिस पर, बीन्स ले, लो फैट डेयरी प्रोडक्ट्स ले, होल ग्रेन्स का इस्तेमाल करें, मिनरल्स, विटामिन्स और पोटेशियम युक्त फूड लें। और ऐसी चीज़ें जिनमें नमक ज़्यादा है या बहुत हाई फैट है या जैसे हमने देखा अल्कोहल है, ये सारी चीज़ें बंद कर दें। तो जब आप ये डाइट फॉलो करना शुरू करते हैं तो भी आप देखेंगे कि आपका blood pressure धीरे धीरे कम होने में आपको मदद मिल रहा है। अगर आपका वज़न बहुत ज़्यादा है तो अगर आप five to seven percent weight loss भी अचीव करते हैं तो भी आपका blood pressure एक नॉर्मल लेवल में आने में आपकी बहुत मदद करेगा। तो ज़रूरी है कि आप एक्सरसाइज और डाइट से अपना वेट कंट्रोल भी ज़रूर रखें। अगर आपको बहुत अधिक स्ट्रेस है जिस वजह से आपकी नींद पूरी नहीं हो रही है तो आप उस पर भी ज़रूर काम करें, क्योंकि स्ट्रेस, टेंशन, वरीज ये सारी चीज़ें आपका blood pressure बढ़ाता है। तो ध्यान रहे, वक्त पर सोना, वक्त पर जागना, नियमित रूप से एक्सरसाइज करना, ये सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी है जो आपको blood pressure levels को नॉर्मल रखने में आपकी मदद करेगी। अगर बहुत ज़्यादा तला हुआ, फैटी फूड, नमकीन खाने के आप शौकीन हैं, अचार, पापड़ ऐसी चीज़ें अगर आप बहुत अधिक रूप से ले रहे हैं तो इन्हें आप कट डाउन कर दीजिए, क्योंकि जितना अधिक सोडियम यानी नमक आप लेंगे उतना अधिक आपका blood pressure बढ़ता रहेगा। तो ऐसी चीज़ों को भी कम करने की आदत डाल लीजिए। अगर आपको नमक अधिक लगता है, जैसे आपके घर में कोई चीज़ बनी है पर आपको अगर उसमें हमेशा से ऊपर से नमक डालकर लेने की आदत है तो उसे कट डाउन कर दीजिए। तो ये बहुत छोटी-छोटी और बेसिक lifestyle टिप्स है जो हमने आपको आज दी है, जिससे आप आपका blood pressure नॉर्मल रख सकते हैं। बस ज़रूरी ये है कि सिर्फ टिप्स फॉलो करने से कुछ नहीं होगा, आपको नियमित रूप से अपना blood pressure लेवल मॉनिटर करना भी उतना ज़रूरी है, ताकि वक्त पर ही आपको पता चले कि कहाँ पर lifestyle मॉडिफिकेशन ज़रूरी है और कहाँ से आगे जाकर कि नहीं, अब इस स्टेज से हमें दवाई लेना ज़रूरी है। Thank you.
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।